उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में आयोजित किसान महापंचायत के आखिर में भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने न सिर्फ खेती, किसानी बल्कि निजीकरण, बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर भी केंद्र सरकार के खिलाफ आंदोलन का आह्वान किया है। टिकैत ने कहा कि अड़ियल सरकार को झुकाने के लिए वोट की चोट जरूरी है। टिकैत ने कहा, देश बचेगा तभी संविधान बचेगा। सरकार ने रेल, तेल, हवाई अड्डे बेच दिए। किसने सरकार को यह हक दिया? ये बिजली बेचेंगे, प्राइवेट करेंगे, सड़क बेचेंगे, सड़क पर चलने पर हम लोगों से टैक्स भी वसूलेंगे। आगे राकेश टिकैत ने कहा, भारत बिकाऊ है, यानी सेल फॉर इंडिया का बोर्ड देश में लग चुका है। एलआईसी, बैंक सब बिक रहे हैं। इनके खरीदार अडानी अंबानी हैं। एफसीआई की जमीन गोदाम अडानी को दे दिए गए। समुद्र तटों के सैकड़ों किलोमीटर तक बंदरगाह बेच दिए गए। मछुआरे इससे परेशान हैं। ऐसे में सभी बड़े मुद्दों के साथ लाकर देश को बचाना है। किसान नेता ने आगे ये भी कहा, ये पानी बेच रहे हैं, नदियां निजी कंपनियों को बेची जा रही हैं, देश का संविधान भी खतरे में है, उसको भी बचाना है। खेती किसानी जब बिकने की कागार पर आया तो किसान जागा। आपका बैंक कर्ज चुका दो तो दोगुना कर्ज देगा। नौ महीने से हम आंदोलन कर रहे हैं, पूरा संयुक्त किसान मोर्चा डटा रहेगा। जब देश के किसान नौजवान की जीत होगी तभी हम अपने घर गांव वापस लौटेंगे। बताते चलें, राकेश टिकैत ने यह भी कहा, जब तक किसानों का मुद्दा हल नहीं हो जाता तब तक मैं मुजफ्फरनगर की धरती पर पैर नहीं रखूंगा। मैं सीधे यहीं आया और वापस गाजीपुर बॉर्डर चला जाऊंगा। उन्होंने कहा, बारह हजार करोड़ से ज्यादा हमारा गन्ने का भुगतान बाकी है। हम जिस जमीन से आए यह गन्ने का बेल्ट है। जब किसानों के लिए काम करने वाली सरकार आएगी तो चार सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल गन्ने का भाव देगी। टिकैत ने सरकार से कहा कि योजना के रेलवे के साढ़े चार लाख कर्मचारी बेरोजगार हैं। सरकार ने रेलवे को प्राइवेट कर दिया, कई ट्रेनें और स्टेशन बेच दिए। हम एमएसपी की कानून गारंटी चाहते हैं। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार को वोट की चोट देनी पड़ेगी। ये बीजेपी के लोग यूपी दंगा कराने वाले लोग हैं, लेकिन हम उत्तर प्रदेश में ये नहीं होने देंगे। गाजीपुर बॉर्डर पर मोर्चा टिकैत ने न छोड़ने की बात कही, चाहे मर क्यों ना जाए। टिकैत ने कहा, महापंचायत में अल्लाह अकबर और हर हर महादेव के नारे भी लगवाए। उन्होंने कहा, बाबा महेंद्र सिंह टिकैत की रैलियों में ये नारे लगते थे, हमें हिंदू मुसलमान के बीच बंटना नहीं है, डटे रहना है। Bureau report, real Express.